अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to another video. आज जो है वो हमारी wondershare filmora के ट्यूटोरियल को लेके पहली क्लास है, जिसके अंदर जो है वो हम पीसी की स्क्रीन के ऊपर जाके पूरा कोर्स स्टार्ट करेंगे और इंशाल्लाह अपने कोर्स को कंप्लीट करेंगे और end of the videos end of the course आप पूरा एडिटर बन जाएंगे। अगर आपने मेरी इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है, आप पहले वो देखें ताकि आपको पता चले कि सॉफ्टवेयर कौन कौन से हमारे पास मौजूद हैं वीडियो एडिटिंग के और आ, हम जो है वो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं और किस लिए ये सॉफ्टवेयर हमने सेलेक्ट किया है। तो इससे पहले हम वीडियो के अंदर आगे चलें, अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली अपडेट्स मिलती रहे। आज की वीडियो में हम ये सीखने जा रहे हैं कि आप किस तरीके से फ़ाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं, आप किस तरीके से फ़ाइल को ओपन कर सकते हैं, या फिर आप किस तरीके से फ़ाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद उसके ऊपर शॉर्ट कीज़ का इस्तेमाल करके अपनी वीडियो जल्द अज जल्द जो है वो आप एडिट कर सकते हैं और फाइवर के ऊपर एक बेहतर अर्निंग कर सकते हैं। तो बगैर टाइम को ज़ाया किए हम चलते हैं अपनी पीसी की स्क्रीन की तरफ ताकि आपको पूरा कोर्स डिटेल के अंदर सिखाया जाए।
गाइस हम आ चुके हैं पीसी की स्क्रीन की तरफ और आप ये देख रहे हैं कि आपके सामने wondershare filmora 9 का जो सॉफ्टवेयर है वो कुछ इस तरीके से ओपन हुआ हुआ है। तो अगर आप, आप चाहते हैं कि आप कोई प्रोजेक्ट तैयार है तो आप ओपन प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दें और अगर आपका कोई प्रोजेक्ट तैयार नहीं है तो आप यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर दें। तो मैं जो है वो न्यू प्रोजेक्ट यहाँ से ले लेता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट लेने के बाद जो है वो आपके सामने कुछ इस तरीके का सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। अब जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि हमारे पास जो है वो काफ़ी जो है यहाँ पे ऑप्शंस मौजूद हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं media, audio, titles, transition, effects, elements and split screen. तो ये सारे ऑप्शंस जो हैं वो हम इस कोर्स के अंदर इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो हमारी आज की जो क्लास है वो इस पे बेस करती है कि आप फाइल को किस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये आप देख रहे हैं ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है इंपोर्ट मीडिया फाइल्स। अब जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये सारी फाइल्स आपके जो है वो ब्राउज़र के अंदर आ जाएंगी। आप यहाँ से कोई सी भी डिस्क को ओपन करके फाइल सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। एक तरीका ये है। इसके बाद मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। दूसरा आप ये देख रहे हैं यहाँ इंपोर्ट लिखा हुआ है, आप यहाँ से import media files, import a media folder, आप मीडिया का पूरा फोल्डर इंपोर्ट कर सकते हैं। और आप जो है वो कुछ भी यहाँ से जो है इंपोर्ट फ्रॉम अ कैमरा और फ़ोन, आप जो, जो कैमरा लगाया हुआ है या फिर आपने कोई फ़ोन सेलेक्ट करा हुआ है तो आप वहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं, फेसबुक से भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से भी कर सकते हैं और आपके पास मज़ीद ऑप्शन भी यहाँ पे मौजूद हैं। गाइज़ ये हो गए दो तरीके। अब जो है वो मैं आपको तीसरे तरीके के बारे में बता देता हूँ कि आप तीसरे तरीके से फ़ाइल किस तरीके को किस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बताया कि हम शॉर्ट कीज़ को भी इस्तेमाल करना सीखेंगे, तो मैं आपको सिंपली मीडिया फ़ाइल को इंपोर्ट करने की शॉर्ट की बता देता हूँ। आपने करना क्या है, कंट्रोल जो कि विंडोज़ के बराबर में एक निशान होता है लेफ़्ट हैंड पे भी, और अगर आप राइट हैंड पे देखें तो विंडोज़ के बराबर से बराबर वाला। आपने कंट्रोल दबाना है और आई दबाना है। जब आप कंट्रोल दबाई कंट्रोल आई दबाएंगे तो आपके सामने ये जो है इंपोर्ट का ऑप्शन आ जाएगा। आप कोई भी फाइल्स जो है वो इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ से जो है वो मैं एक सिंपल सी कोई भी फ़ाइल इंपोर्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो है ये फ़ाइल मैंने इंपोर्ट करके ओपन कर ली। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है ये फ़ाइल इंपोर्ट कर रहा है और ज़ीरो परसेंट हमें दिखा रहा है और अब हम ये फ़ाइल इंपोर्ट कर चुके हैं। तो इस तरीके से जो है वो हम फ़ाइल इंपोर्ट कर सकते हैं और आपको जो है वो मैंने एक शॉर्ट की कंट्रोल आई सिखा दी है। अब फ़ाइल इंपोर्ट करने के बाद आपने क्या करना है, ये जो आपको यहाँ पे फ़ाइल दिख रही है जो कि आपने तीन तरीक़ों से इंपोर्ट कर ली है, मैं ये मशवरा दूंगा कि आप शॉर्ट की का इस्तेमाल करें और कंट्रोल आई से इस फाइल को इंपोर्ट कर लें। इसके बाद अब आपको ये फ़ाइल यहाँ लेयर्स के अंदर डालनी है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे इस पे वन लिखा हुआ है, ये आपको अलग लेयर दिख रही है, ये छोटी है और ये वाली बड़ी है। तो जब भी आप काम करते हैं वो नंबर वन लेयर के ऊपर करते हैं और दूसरी लेयर जो होती है वो छोटी होती है या फिर कोई टेक्स्ट वगैरह इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास मौजूद होती है। तो हम क्या करेंगे इसके बाद, अब ये आप देख रहे हैं वीडियो प्लेबैक, आप इस पर या तो ये प्लस के निशान पर डबल क्लिक कर दें तो आपको मैच टू मीडिया दे देगा और आप जैसे मैच टू मीडिया पे क्लिक करेंगे आपके पास ये फ़ाइल लेयर के अंदर आ जाएगी। एक तरीका आपके पास ये है। अब आप इसको यहाँ से कीबोर्ड से डिलीट का ऑप्शन यूज़ करें और इसको यहाँ से डिलीट कर दें। अब आप इसको ऐसे पकड़ें और यहाँ पे लाके ड्रॉप कर दें। ये था हमारा ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड कि आप यहाँ से पकड़ के उसको ड्रॉप कर सकते हैं। अब आपने जो है वो अपना एक मुकम्मल तौर पर प्रोजेक्ट तैयार कर लिया है कि आपने फ़ाइल भी इंपोर्ट कर ली है, उसको ड्रैग भी कर लिया है। अब आपका मसला ऐसा है कि आपकी जो है वो लाइट जाने वाली है या आपको अचानक किसी काम से जाना पड़ गया है, तो आप इस प्रोजेक्ट को सेव करना चाहेंगे तो आप सिंपली क्या करें कि ऊपर फाइल्स के ऑप्शन में जाएं और यहाँ से जो है वो आप सेव प्रोजेक्ट भी कर सकते हैं और सेव प्रोजेक्ट एज भी कर सकते हैं। सेव प्रोजेक्ट करेंगे तो आपको प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा, सेव प्रोजेक्ट एज करेंगे तो ये आपको नाम का ऑप्शन दे देगा, जिसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें जो है वो नाम तब्दील करने का ऑप्शन मिल गया है। तो मैं यहाँ से इसको बगैर नाम तब्दील किए सेव कर देता हूँ। इसके बाद अब आपने ये सेव कर लिया है। अब हमारे पास एक और शॉर्ट की जो है वो आ चुकी है और वो है कंट्रोल एस। जैसे ही आप कंट्रोल एस दबाएंगे आपके पास जो है वो फाइल सेव हो जाएगी। किस तरीके से मैं दिखाता हूँ आपको। मैंने इसको वापसी डिलीट करा और ये फाइल मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप करी और अब मैं कंट्रोल एस दबाता हूँ और हमारी ये फ़ाइल सेव हो जाएगी। जैसे आप देख रहे हैं कि हमारी फ़ाइल सेव हुई है। हमने जो है वो दो तरीके सीख लिए हैं, एक फ़ाइल को इंपोर्ट करना और एक फाइल को जो है वो सेव करना, और इसके साथ साथ जो है वो हम दो शॉर्ट कीज़ भी सीख चुके हैं। अब आप चाह रहे हैं कि आप जो है एक न्यू प्रोजेक्ट बनाएं, यानी कि ये प्रोजेक्ट आपने सेव कर लिया है तो आप एक न्यू प्रोजेक्ट बनाएं, तो आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ से आप फाइल के ऑप्शन में आएँ और फाइल में ऑप्शन के बाद ये न्यू प्रोजेक्ट आपको दिख रहा है, आप यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट ले सकते हैं। अब यहाँ पे जो है वो आपको साइज़ दिखाए जा रहे हैं रेशो के अंदर, तो फोर रेशो थ्री स्टैंडर्ड ये एक साइज़ नॉर्मली यूज़ किया जाता है, या फिर सिक्सटीन नाइन वाइड स्क्रीन का साइज़ आप यूज़ कर लेते हैं। तो आप सिंपली यहाँ से इस पर क्लिक कर लें और यहाँ पे यस पे आप जो है वो क्लिक कर दें तो आपके सामने जो है वो ये सेव होने के बाद एक न्यू प्रोजेक्ट आ जाएगा। तो ये हमारे पास जो है एक न्यू प्रोजेक्ट आ चुका है। अगर आपको एक और न्यू प्रोजेक्ट लेना है तो आप इस तरीके से ले सकते हैं। इसकी शॉर्ट की क्या है? इसकी शॉर्ट की है कंट्रोल एन। आप सिंपली कंट्रोल एन दबाएं और आपके सामने जो है वो एक न्यू प्रोजेक्ट आ जाएगा। ये एक तरीका आपने सीख लिया। मैं दोबारा फाइल इंपोर्ट कर लेता हूँ जल्दी से और आपको जो है कंट्रोल एन शॉर्ट की इस्तेमाल करके दिखाता हूँ। तो हमने फाइल इंपोर्ट कर लिया। हम चाह रहे हैं कि हमारे पास एक नया प्रोजेक्ट आ जाए तो आप सिंपली कीबोर्ड से कंट्रोल एन दबाएँ और यहाँ पे ए यस करें और यहाँ से इसको सेव कर दें और आप जो है वो न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आ जाएंगे। तो सिंपल तरीका था गाइस, हमने इस वीडियो के अंदर ये तीन चीज़ें सीखी। एक, मीडिया को किस तरीके से आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, आप जो हैं वो किस तरीके से नया प्रोजेक्ट ले सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट को सेव कर सकते हैं। इससे आगे अगर हम इससे आगे अगर हम बात करें तो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है ये। देख रहे हैं कि ये लेयर्स हमारे पास सिर्फ दो मौजूद हैं। अब हम चाह रहे हैं कि हम जो हैं वो यहाँ पे मज़ीद लेयर्स ऐड करें तो ये प्लस का निशान आपको दिख रहा है। आप इस प्लस के निशान पे ऐड करें, इस प्लस के निशान पे आप क्लिक करें और ऐड वीडियो ट्रैक के ऊपर आ जाएं और आप देख रहे हैं कि ऐड वीडियो ट्रैक आ चुका है। अगर आप चाह रहे हैं कि ऑडियो का ट्रैक लिया जाए तो आप यहाँ पे दोबारा क्लिक करें और ऐड ऑडियो ट्रैक के ऊपर आ जाएं। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि हमारे पास वीडियो और ऑडियो, ये दो ऑडियो के निशान हैं, म्यूज़िक के दो म्यूज़िक के ऐड आ चुके हैं हमारे पास। तो म्यूज़िक की लेयर ऐड हो चुकी है हमारे पास और दो जो हैं ये वीडियो की लेयर हमारे पास ऐड हो चुकी है। कोई प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं तो जो आपकी मेन वीडियोज़ हैं वो आप इस लेयर के अंदर रखेंगे वन के अंदर, और जो दूसरे लेयर्स हैं जो आपको बीच बीच में रखनी है वो आप दूसरी लेयर के अंदर इस्तेमाल करेंगे। तो गाइज़ ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो जिसके अंदर जो है वो हमने सिर्फ बेसिक और तीन शॉर्ट की सीखी अपने इस पहली वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दिएगा, कमेंट कर दिएगा और अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली अपडेट्स मिलती रहें।
तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।